दिलीब कुमार का निधन हो गया है वो 98 वर्ष के थे दिलीब कुमार लंबे समय से बीमार चल रहे थे और उन्हें कई बार अस्पताल ले जाना पड़ा था दिलीब कुमार के स्वास्थ के बारे में बताया जाता था कि उन्हें काफी वक्त से सांस लेने में तकलीफ हो रही बॉलिवुड में ट्रेजडी किंग नाम से मशूर रहे दिलीब कुमार ने कई यादगार फिल्में की उनका जन्म 11 दिसंबर 1922 को पाकिस्तान के पेशावर में हुआ था जन्म के वक्त उनका नाम मुहम्मद यूसुफ रखा गया था उनके पिता काम की तलाश में मुंबई आ गए थे जहां बाद में चलकर दिलीब कुमार ने अपने अभिनेय का सिक्का जमाया उन्होंने अपना नाम मुहम्मद यूसुफ से बदल कर दिलीब कुमार कर दिया था ताकि उन्हें हिंदी फिल्मों में ज्यादा पहचान और सफलता मिल सके। उनकी पहली फिल्म जुआर भाटा थी, जो साल 1944 में आय थी। लेकिन साल 1949 में बनी फिल्म अंदाज ने उन्हें प्रसिधी दिलाई। इस फिल्म में उन्होंने राजकपूर के साथ काम किया। साल 1955 में उन्होंने देवदास फिल्म में ऐसी आधाकारी की, कि लोग उन्हें प्रजिडी किंक कहने लगे। उसके बाद मुगल आजम में उन्होंने मुगल राजकुमार जहांगीर की भुमी का निभाई। यह फिल्म पहले ब्लैक इन वाइट थी और साल 2004 में से रंगीन बनाया गया दिलिप कुमार लगभग 1998 तक फिल्मी दुनिया में सक्रिय रहे उन्होंने विधाता, दुनिया, कर्मा, इजददार और सौधागर जैंसी हिट फिल्में दी दिलिप कुमार के नीजी जीवन की बात करें तो उन्होंने साल 1966 में अभिनेतरी साइरा बानों से शादी की उन्हें साल 2000 में राज्य सभा के सदस सके तोर पर नामित किया गया था 1995 में उन्हें फिल्म जगत में यादगार योगदान के लिए दादा साहिब फाल के पुरसकार से सम्मानित किया गया था इतना ही नहीं, साल 1998 में उन्हें पाकिस्तान का सरवोच नागरिक सम्मानित